दोस्तो इतने डीले रवईये से काम नीच लेगा भाई इतने डीले रवईये से दोस्तो काम नीच लेगा मैंने बोला था कल एक मंच पर सबको आना है एक्जाम पूर पर मैं उधर देख रहा था कि लगवग एक से डेड़ अजार बच्चे ही ऑनलाइन है दोस्तो तो इस तरीके से अगर मेरे मैंने जो ट्वीट किया था उस पर भी सिर्फ 69-70 री ट्वीट्स हैं तो इतने डीले तो दो हजार पर ट्रेंडिंग में आ रहे हैं लेकिन हमारा लगबद लाखों ट्वीट हो चुके हैं देड़ से दो घंटे में लेकिन अभी कुछ भी शो नहीं कर रहा है तो आप इस चीज को भी ध्यान रखें नहीं सो ओर भाई काफी दीमे तरीके से चल रहे हैं बच्चे बट गए हैं दोस्तों आपस में बच्चे बट गए हैं जो लोग पास हैं मैंने कितनी बार समझाया लोग आपको गुम्रा कर रहे हैं वीडियो बना बना के कि यह एक्जाम्स यह नहीं है बहीतिरद्द हो जाएगी वो हो जाएगी अरे दोस्तों तो रहें less time कि तो कभी बात ही नहीं कि किसी ने आपको बेफाल तुम्हें बर्गलाया जा रहा है क्या हम नहीं जानते कि 69 मानत करनी पढ़ती पड़ने में कितना एक्जाम देने में कितनी मेरत दखती है सालों लोग पढ़ते हैं और फिर भरती रद्ध हो जाए क्या इस चीज का अंदाज़ा नहीं है क्या मैं लेकिन लोग आपको बार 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 वो कहते हैं दिरूत नहीं है एक्जाम में सिर्फ सिर्फ और सिर्फ हमको जांच चाहिए जांच होने के बाद सारे धांदले बाज बाहर हो जाएंगे जो बच्चे जैनुवन है 122, 125, 128 वाले वो सब उनको कम से कम मौका मिलेगा आप नजाने किस की बातों में आगे दोस्तों आप बहकाबे में आगे हैं और ये बात कितनी बार समझाई जाए समझ नहीं आ रहा लोग आपको बढ़काना चाहते हैं इदर उदर बाटना चाहते हैं और आप बट रहे हैं एक चीज़ का आपको अंदाजा लगना चाहिए कि अंग्रेजों के टाइम पे डिवाइड रूल था दोस्तों जब लोग आपस में बट गए थे तभी वो साशन कर पाए थे तो यहां सिर्फ सब लोग अपने मतलब से चल रहे हैं अगर आप बट जाएंगे तो आपके हाथ में कुछ नहीं रह जाएगा आप वहीं रहेंगे जहां चार से पांस साल पहले थे दो चार लोग तो हर जगे दे को अंग्रेजों के सासन में भी दसवीस पचास लोगों ने नोकरी पाई थी पाई थी कि नहीं मातमा गांदी के जो पिता थे वो खुद एक सरकारी मतलब वो थे उसमें अंग्रेजों के साथ वो खुद एक वकील थे अगर उनको अपने आप से ही मतलब होता कि मैं तो वकील हूं अंग्रेज मेरी इज्जत करते हैं मेरे पास अच्छा-कासा पैसा है मुझे क्या मतलब जो मर रहा है मरने दो उसको गरीब किसान तो फिर तो कुछ चेंजी नहीं हो पाता ना आज भी वोई सिस्टम चल रहा होता तो इस्तिती कहीं न कहीं सेम है आपको लोग बरगला रहे हैं कि यह हो जाएगा यह मत करना वो हो जाएगा अरे अपने हग के लिए आप जैसी सोच लेके जाएंगे आगे वाली पीड़ी में तो वोई चीज जाएगी ना वो भी डरेंगे कि ठीक है यार सब जेल रहे हैं तो हमी कहां से जबकि आप जेल किसी गलत कौज पर नहीं रहे हैं यह बिल्कुल सही कौज है आपका हक है यह और हक भी चलो जब कोई फरजी में आवाज उठारा होता तो मान लिया जाता कि भा पर जब्धे के जब्धे पकड़े जारें साथियों किसी दिन छह किसी दिन बार है और आप स्वैम इस बात के साक्षी है कि एगजाम होने के टाइम पर भी कई सारे सॉलवर गेंग यहां तक कि दूसरे प्रदेशों के सॉलवर गेंग भी पकड़े गए हैं तो आपसे यह बिनती है कि किसी के बैकावे में ना ऐसा थी हो अभी भी पूरा एक सवा घंटा बाकी है पूरी दम लगादें पूरे जीजान से दम लगादें इसमें हाद जोड़कर बिनती है अगर चोटी मोटी चीज होती है तो उसको सप्रेस कर दिया जाता है आप जानते हो जब हम इतिहास पड़ते हैं पायका रिवेलियेशन 1857 किसान बिद्रो कितने सारे बिद्रो हुए थे अपने भूत काल में रेस्ट्री में लेकिन सारे दबा दिये गए क्यों क्योंकि वो छोटे-मूटे बिद्रो थे तो वही यहां वो करना चाह रहे हैं कि कुछ ही लोग ही लेंगे कि करना ही करना है तो फिर कुछ भी मुम्किन है कुछ भी मुम्किन है दोस्तों आपको बस यह सोच के चलना है कि अगर जिंदगी में अगर जिंदगी में खुद के लिए न बोल पाए तो क्या गारेंटी है कल की तारिक में मालोग दरोगा ना बने कोई और तो कभी जीवन में दूसरे की क्या सायता कर पाएंगे दोस्तों कि बड़ी सोचने की साधरन सी बात है अरे यह रास्ते में बहुत सारी रुकावटें उन्हीं के आती हैं वो कहते हैं आपने सुना होगा कि जो जो लोग बहुत जबर्दस्त होते हैं ना उन्हीं के इम्तिहां लिए जाते हैं हलके फुलके लोगों को कोई कुछ नहीं कहता दोस्तों जो सबसे अच्छा ड्राइवर होता है फरारी उसी के हाथ में दी जाती है छोटे मोटे लोगों को तो साइकल पकड़ा दी जाती है ना आपको समझनी होगी यह चीज़ अभी आपके सफर में मुश् जलने आएं तो हिम्मत और बढ़ती है कोई जब रास्ता रोके तो जुर्वत और बढ़ती है अगर आजाओ बिकने पर तो घट जाया करते हैं दाम अकसर जो ना हो इरादा बिकने का तो कीमत और बढ़ती है साथियो अगर आप जुकने पर आ जाएंगे तो कीमत घटती च ली जाएगी आज मैं भी यहाँ बैठा हूँ तो صिर्फ आप लोगों की बज़े दाओं कोई ऐसा तो है कि जो दूसरे लोग बैठे हैं वो भी आप लोगों की बज़े से बैठें दोस्तों कहीं न कहीं बच्चों को बाट दिया है और मुझे बहुत दुख है इस बात का उन साथियों के साथ खड़े हुएं जिनोंने महनत करके 130 से 132 से 125 नमबर लाए हैं और वो पास हैं लेकिन वो बिलकुल भी शौर नहीं है कि उनका इसमें हो जाएगा लेकिन वो कही न कहीं बहका दिये गए हैं कि भाई आप कुछ मत करना अधरवाइज भरती रद हो जाईगा रे दोस्तों भरती रद करना मजब बच्चों का खेल है क्या मजा कहका बरती रद करना भरती में बहुत पैसा लगता है यह रद नहीं होती है इसकी 99.99 लेविल तक जाच ही होगी और जाच के बाद चाहें इसमें 1500 लोग भी निकले न तो भी कोसिस करती है सरकार के उन बच्चों को मौका दिया जाए जो रह गए हैं भरती रद नहीं करते दोबारा से पूरा गरती की जाच हो जाएगी और उसके बाद आगे कोई भी भरती होती है तो गारंटी रहेगी कि नकल करने वाला 50 बार सोचेगा तो जिन्दगी बार बार मौका नहीं देती है यह आपको मौका दिया है कि भरती में कैसे भी सेंध मारी करने वालों को रोक लो आपको यह मौक कभी आप यूपी एसाई वाले अब आगे यूपी लेखपाल में भी देखना कुछ लोग खड़े होंगे ऐसे ही आप टुकड़ों में बढ़ते चलेंगे और टुकड़ों की कोई नहीं सुनता दो चार लोगों की कभी कोई सुनवाई नहीं है मैंने आपसे बोला था आपको लिंक दिया था कि जिंदगी में मेरा न जॉइन करें तो अपना कोई बनाओ लेकिन इस्टूडेंट के फ्रंट पे कोई गुरुप बना लो मैंने इसरा का निर्माड किया था कहा था इसको रजिस्टर करवाऊंगा इंडियन स्टूडेंट रिफॉर्म असोशेशन आपने उसमें रुची नहीं दिखाई मातर देड़ सो पॉने दो सो लोग है उसमें आज भी वो पड़ा रहता है डिस्क्रिप्शन में जाएं पहल लोग नहीं आएंगे आपके साथ फिर अकेले रोते रहना और आगले एक्जाम की तयाही करते रहना कोई ग्रुप बना लो आज भी बता रहा हूं इस तरह को जोईन करो इंडियन स्टूडेंट रिफॉर्म असोशेशन अगर उसमें अगर उसमें आप पचास जार से एक ल अंदोलन का वह ती आजा दी यानि हमको बहुत बड़ा एक मोटों चाहिए था और वह थी आजादी और उसके लिए आंदोलन हुआ था आज हमको छोटे मोटे पेपरों में धादली रुकवाने के लिए आंदोलन करना पड़ता है तो कहीं न कहीं आपको नहीं लगता कि ये सासन अंग्रेजों से भी खराब हो रहा है दोस्तो अगर छोटी मोटी बात के लिए भी आंदोलन करना पड़े यानि हमारा सिस्टम उस चीज को रोप कर उस पर कार्नेवाई न कर सके तो फिर फाइदा क्या उसके लिए आपको अबाज उठानी चाहिए और और बार बार मौके नहीं मिलते दोस्तो ये भरती बड़ी थी दस अज़ार दरोगा की भरती यूही नहीं निकलती इसमें आपको मौका है अगर आप कर सकते हैं तो आपको करना चाहिए मेरी तो यही बस बात है क्या आप कर सकते हैं तो आपको जरूर करना चाहिए क्योंकि बार बार मौका नहीं मिलेगा दोस्तो बस motivation इसी लिए मैं दे रहा हूँ भाई ये वन टाइम करके कोई बंदा है ये उदर वीडियो पर भी ऐसे ही कमेंट करता है देखो कई लोगों के सबूत हैं दोस्तों जिन लोगों के हमारे पास दोकुमेंट भी हैं सबूत भी हैं कि वह फ्रॉड हैं और कुछ लोगों के डीवी पीसटी भी हो गए हैं अब क्या हो रहा है आगे आपको बताता हूँ ऐसा चल रहा है कि लोग डीवी पीसटी देने नहीं जा रहे हैं चूँ कि उनके लोगों ने ये कह दिया है कि भाई जुगार से ही काम चल जाए क्योंकि वहां पर जाएंगे तो उत्तरप्रदेश की पुलिस को आप जानते हैं दोस्तों बच के नहीं आ पाएगा अगर कहीं बाहर से ही सेंद लगाएगा तब ही कुछ होगा तो इसलिए वो अब वहां अनपस्तित हो रहे हैं कि बाहर से इतना पैसा दिया है तो और ले लेना पांच दस लाक रुपे लेकिन कोसिस करो कि सब कुछ जुगार से ही हो जाए हमको डीवी में जाना ना पड़े वरना हम धर लिये जाएंगे ये भी चल रहा है दोस्तों और ये एक्जाम बाले कहके जो लोग डराए गए हैं आपको फिर बता रहा हूं कितने भी एक्जाम हो जाएं भविस्य में धांदली होती रहेंगी धांदली होती रहेंगी कोई नी सुनेगा क्योंकि आज देख रहे हो आप आप खुद सोचो ना देखो लड़ने बाले ल दो से चार लोग ही होंगे लेकिन इस्टेडियम में खड़ी हुई लाखों की जनता तालियां जरूर बजा रही होगी तो तालियां बजाने वाले बहुत होते हैं इस टंट वाले दो चार लोग होते हैं आप खुद देख लो ना यहां क्या हो रहा है मैंने बोला था कि सब लोग एक साथ आकर इस पर ट्वीट करना दोस्तों मेरा ओनलाइन आने का कोई मतलब नहीं था मैंने देखा एक्जामटर पर मात्र डेढ़ हजार लोग हैं तो किस तरीके से ट्रेंड में अपने एक लाख ट्वीट भी कर दिये तीन घंटे में तो ऐसी चीज़ें ट्रेंडिं में नहीं आ रहा तो ये क्या है हमको तो समझी नहीं आता सब जगे अर्मला हमने लग तो कि यह बंड़ टाइम करके कोई बंढ़ है करहा है इसी तरह मैं फ़रजी हूं मैं इसमें गुशोगा कोई रोक सके तो रोक ले कोई वक्वास करता है करते रहो ये बंदा एक बंदा है दोस्तों सरोटिया करके सरोटिया करके बंदा है उसकी सब को पता है दोस्तों कि ये फर्जी है उसके 156 नंबर है उसका डीवी है 11 मई को अगर पकड़वा सकते हैं तो पकड़वा दो देख लो नाम है आलोक सरोटिया सरोटिया या सरोटिया जो भी हो और उसके 156 कोशन ठीक है और उसका डीवी है 11 तारिक को अगर कोई पकड़वा सकता है तो पकड़वा लो क्योंकि उसको ऐसे इंस्ट्रक्शन मिले है कि भाई डीवी में तू उपस्तित मत होना यूपी पुलिस बहुत ज़्यादा चोकन नी है तुझे एक मिनट में धर लेगी और वो कोशिस कर रहा है कि उसमें उपस्तित ना हो तो आप समझ लो दोस्तों कि यह क्या चल रहा है आप कर सकते हैं तो कुछ एक्षन जरूर करें दोस्तों अगर पकड़वा सकते हैं तो पकड़वा लो आज फिर समझा रहा हूं कोई नहीं समझाएगा बार-बार कुछ नहीं होगा ऐसा बार-बार यह मौकर नहीं मिलते हैं कि कुछ लोग अभी भी कहते हैं कि सर पढ़ादो सर पढ़ादो अरे मूर्खो जब तुम इतने इतने बड़े चैनलों पर इतने इतने सालों तक पढ़के पढ़नी पाए तो मैं पढ़ा दूंगा तो क्या तुम अभिमन्यू बन जा हुए क्या कुछ लोग अभी भी कहते हैं कि पढ़ा दो अरे पढ़ा दो ये सब छोड़ो अरे भूको तो मैं कितना भी पढ़ा दिया जाए तुम्हारा जमीर तो मरा ही हुआ है देख लो दोस्तो हर चीज आपके हाथ में हैं हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि ये मौके बार बार नहीं आते बहुत सारे टूइट जा रहे हैं लेकिन ट्रेंड नहीं कर रहा है अब यही तो प्रॉब्लम है कि सारी चीज़ें बेग हैं यानि धुदली हैं कोई भी चीज की कुछ गर नहीं है किसी चीज की अगर देते हैं तो नॉर्म Adds का मेंटर किलिएर नहीं कि किस तरीके से नंबर घटाएं खिए बढ़ा रहें ट्रेंड प्रेंडन कर रहा तो पता नहीं चल रहाला पांच जारवाला ट्रेंडिंग कर रहा हैं और एक लाख के अंदर ही हो सकता है अब तक का भरती का सबसे बड़ा स्केम खुल जाए लेकिन बहुत हैरानी इस बात को भी समझ के होती है कि लोग बहुत सारे प्रोटेस्ट कर रहे हैं अब तो काफे सारे मीडिया चैनल पर भी बात चल रही है लोकल लोकल जितने भी लखनू के मीडिया चैनल हैं सब ने ये बात उठाई हैं लोग बीजेपी कार्याले भी गए हैं लखनू लेकिन प्रॉब्लम यह है कि किसी के कान में बात नहीं जा रही है आज भी कोई आदेश नहीं आ रहा है ये बहुत ही सोचने वाली बात है दोस्तों भरती चल रही है भरती को चलने दो दोड़ हो रही है होने दो डीवी पीच्टी हो रहे होने दो अरे जब भरती अच्छी है कोई दिक्कत नहीं है मेहनत वाले बच्चे भी पास हुएं तो इसकी SIT कराने में क्या जा रहा है कम से कम अब तो आपके सामने सबूत भी है इतने सारे लोग पकड़े गए है तो हो सकता है और भी लोग पकड़े जाएंगे इसकी जांच तो होनी चाहिए न ट्वीट नहीं हो रहा है कि जब ज़्यादा री ट्वीट करते हैं तो वो इसकेम समझ लेता है और इस वज़े से स्पैम बना देता है उसको फिर आगे वो सारे ड्राफ्ट में चले जाते हैं मैसेज आगे ट्वीट होता नहीं है तो आपको थोड़ा थोड़ा रुक के करना पड़ेगा और एक ही ट्वीट को नहीं अलग अलग ट्वीट को री ट्वीट करना पड़ेगा यानि एक ही आदमी के ट्वीट को बार बार री ट्वीट ना करें अलग-अलग लोगों के tweets को tweet करना पड़ेगा दोस्तों इस strength से पता चलता है देखो कहते हैं लोग अपने personal basis पर तो कभी हारते नहीं है लेकिन इस strength से पता चलता है कि क्या होता है बट जब किसी को अगर हिमत देनी हो तो कहना चाहिए कि अकेला व्यक्ति बैठता है तो वहां लाखों की भीड भी लग जाती है एक-एक बच्चा 500 ट्वीट कर चुका है री ट्वीट कर चुका है बहुत बंदे दोस्तों ट्वीट तो लाखों हो गए हैं लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अभी कि ट्रेंडिंग में आ नहीं रहा है देखो एक बार और चेक कर लिता हूं साथियों प्रॉब्लम तो में यह है ना कि अभीट कर चाहा है अभी ट्रेंट है दोस्तो अभी नहीं क्या सिस्टम है से देखो आप देखो यह दिखा रहा है हमरे थोनी फॉर लाइफ हेल्डी लाइफ और 207 टूइट है इसके और यह ट्रेंडिंग में है हमारे लाखों टूइट पर कहीं भी अभी नाम नहीं है लाखों टूइट पर नाम नहीं है पांच-पांच हजार दो-दो हजार टूइट पर ट्रेंडिंग में हैं चीज़े दोस्तों आपको अभी वो अग्जाम पर वाले बंदे 9 बज़े से वो लोग खड़े हुए हैं टूइट के लिए आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं जितनी आप कर पाएं लेकिन प्रॉब्लम बस यह है दोस्तों कि यह ट्रेंडिंग में आनी रहा है क्योंकि बच्चे बट गए हैं कुछ लोगों ने जो है इस तरीके की चीज़ें आप पीछे का कोई भी वीडियो उठाके देखेंगे दोस्तों उसमें कहीं भी यह जिपर नहीं है कि भरती रद्द हो जाए या री एक्जाम हो जाए हमेशा जब भी बात की है सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टिगेशन की की है और वही एक रास्ता भी है अभी हला मचा के हम बोलते हैं री एक्जाम री एक्जाम तो सरकार भी नकार देगी कहेगी बस फेल हो गए है इसलिए री एक्जाम लग रहा है और और उसका कोई फाइदा भी नहीं है, री एक्जाम में भी नकल हो जाएगी, इसका एक ही तरीका है और वो है investigation, सबसे पहले इसमें investigation होना चाहिए, इतने सारे tweet हो चुके हैं और trending में अभी नहीं आ रहा है, क्या बताएं दोस्तों ये क्या ही चल रहा है, देखो ऐसे इस तरीके से आप इन लोगों को पैंचालोई धांदले बाद जो लोग हैं, आप लोग कमेंट कर रहे हैं, कहीं न कहीं आप अपनी समस्या से जुड़े हुए कमेंट कर रहे हैं, लेकिन ये जो एक बंदा है वन टा रहा है कि रोक सको तो रोक लो, तुम जैसे करांतिकारी बहुत आए और बहुत गए, कोई कुछ उखाड़ नहीं पाएगा, ये बरती ऐसे ही चलेगी, ये चेलेंज दे रहा है कि पैसे बालों के हिसाब से ही बरती चलेगी, दोस्तो इस पर बारे बजे तक जुड़े रहना है, ये देखना है, वो कहते हैं न कि सर फरोसी की तमना आव हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाज हुए कातिल में है, सातियो जो किसी चीज में हार जाता है यानि जिसके सामने सारे रास्ते बंद होते हैं उस पर खोने के लिए तो कुछ है ही नहीं लेकिन हमारे पास सिर्फ उम्मीद है पाने के लिए कि हम जुकेंगे तो नहीं जब तक योद्धा का एक ही उसूल होता है जीवन में कि अंतिम सांस तक लड़ना आखिरी सांस तक लड़ना क्योंकि पता नहीं किस मुमेंट पर बाजी पलट जाए दोस्तों जो मैंने आपको इन्फोर्मेशन दी है उस पर ध्यान रखना अगर आप लखनु के आसपास हैं तो आलोक सरोतिया करके लड़का है 11 मई को उसका डीवी पीएस्टी है 156 कुशन सही है और उसके बारे में सारी जानकारी मेरे पास है स्क्रीन शॉट्स उसकी उसकी बातों के मेरे पास हैं दोस्तों वो फ्रॉड है और वो भरती होने जा रहा है और जिससे भी वो पैसे दे के भरती हो रहा है उसने उसको यह आगा किया है कि तुम डीवी पीएस्टी को मत जाना बरना धर लिये जाओगे कोसिस करेंगे जुगार से ही बात हो यह लोग ना तो ट्वीट कर रहे हैं दोस्तों मेरी समझ में नहीं आता एक व्यक्ति अगर आपके साथ खड़ा है तो उस व्यक्ति यह पता नहीं है यह लोग समझते हैं अपने आपको कि यह चाहे जैसे कुछ लोग हैं जिनके 2244 मिलियन के चैनल है उन लोगों के कमेंट वाक्स में कोई आके कुछ उल जलूल कमेंट करे तो उनको तो कोई भाव नहीं मिलेगा ना वहाँ कोई ओकाती नहीं है क्योंकि वहाँ पर हजारों कमेंट होंगे इनको कोई सुने गई लेकिन जब जहां पर थोड़े छोटे चनल है या वह है वहाँ इनको क्योंकि इनका काम ही कहते हैं कुछ लोग जिस काम को आते हैं उन पर उस काम के अलावा जीवन में कोई काम नहीं होता जो आया जिस काम को उस पयाँ और नहों तो यह सिर्फ टांग कहीं नहीं पहुंचते हैं अगर यह दरोगा बन भी जाते हैं तो आप देख रहे हैं कितने दरोगा चोरी में धादलियों में रेप में दोर दे पकड़े जाते हैं यह उसी टाइप के लोग बनते हैं दोस्तों अभी इतनी मेहनत के बाब जो लाखों टूइट हो गए लेकिन ट्रेंडिंग में एक बार भी नहीं आ रहा अंदर थार्टी में भी नहीं आ रहा तो ये तो सोचने वाली बात है ये सोचने वाली बात है दोस्तों झाल्ष में रात है बात है ये ले ले लेकिन आ प्रूदादी में दियू हो खो कर दोस्तों प्रूदादी